नमस्कार मित्रों, Gayatri jyotish Kendra में आपका स्वागत है। आज हम जानेंगे ग्रहों की उच्च नीच राशियां, मूल त्रिकोण राशि व स्व राशियों का फल। मित्रों, कुंडली फलादेश करते समय ग्रहों की उच्च नीच राशियां, मूल त्रिकोण राशियां व स्व राशियों का विचार करना बहुत ही जरूरी होता है। बिना इनकी जानकारी के कुंडली फलादेश करना संभव नहीं हो पाता है। ग्रहों की उच्च नीच राशियां। सूर्य मेष में उच्च का, तुला में नीच का। चंद्र वृष में उच्च का, वृश्चिक में नीच का। मंगल मकर में उच्च का, कर्क में नीच का। बुध कन्या में उच्च का, मीन में नीच का। गुरु कर्क में उच्च का, मकर में नीच का। शुक्र मीन में उच्च का, कन्या में नीच का। शनि तुला में उच्च का, मेष में नीच का। राहु मिथुन में उच्च का, धनु में नीच का। केतु धनु में उच्च का, मिथुन में नीच का। ये ग्रहों की उच्च नीच राशियां होती हैं। जो ग्रह जिस राशि में उच्च का होता है उससे सातवीं राशि में नीच का होता है। कुंडली में जो ग्रह अपनी उच्च राशि में स्थित होता है वह अपना पूर्ण शुभ फल प्रदान करता है और जो ग्रह अपनी नीच राशि में स्थित होता है वह अपना पूर्ण अशुभ व पाप फल प्रदान करता है। अर्थात ग्रह अपनी स्थिति के अनुसार अपना शुभाशुभ फल देने को बाध्य रहते हैं। आगे जानेंगे ग्रहों की मूल त्रिकोण राशियां। सूर्य की मूल त्रिकोण राशि है सिंह, चंद्र की वृष, मंगल की मेष, बुध की कन्या, गुरु की धनु, शुक्र की तुला, शनि की कुंभ, राहु की कर्क, केतु की मकर। ये ग्रहों की मूल त्रिकोण राशियां हैं। कुंडली में अपनी मूल त्रिकोण राशि में बैठे ग्रह शुभ व बलवान माने जाते हैं तथा उस भाव के शुभ फलों में वृद्धि करते हैं। ग्रहों की स्वराशियां अर्थात अपनी राशि। जो ग्रह जिस राशि का स्वामी होता है वही उनकी स्वराशि भी होती है। अपनी राशि अर्थात स्वराशि में बैठा ग्रह बलवान व शुभफलदायक होते हैं। जैसे सूर्य की स्वराशि है सिंह, चंद्र की कर्क, मंगल की मेष वृष, बुध की कन्या मिथुन, गुरु की धनु मीन, शुक्र की तुला वृष, शनि की मकर कुंभ, राहु की कन्या, केतु की मीन, ये ग्रहों की स्वराशियां अर्थात अपनी राशि होती हैं। कुंडली में अपनी स्वराशि में स्थित ग्रह शुभ फलदायक होते हैं, अर्थात अपना शुभ फल प्रदान करते हैं। मित्रों, ऐसी ही ज्योतिष की महत्वपूर्ण जानकारियां प्राप्त करने के लिए हमारे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। जय माता दी।